तो अब से चंद मिनट पहले की एक बड़ी खबर है, वो है वैक्सीनेशन को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बैठक की है। और ये जो बैठक है इसके बारे में हमारे साथी अखिलेश शर्मा हमारे साथ ही मौजूद हैं, हमारे पॉलिटिकल एडिटर हैं। अखिलेश, बताएं कि इस बैठक में बहुत अहम बात बातें हुई हैं।
देखिए, ये बैठक इस लिहाज से महत्वपूर्ण है क्योंकि कल ही खबर आई है अभिषेक की जो हैदराबाद में भारत बायोटेक एक कंपनी है जो कि सरकारी कंपनी है, उसने आईसीएमआर और एनआईवी के साथ मिलकर के एक जो वैक्सीन है, कोवैक्सीन नाम इसका रखा गया है, ये कोरोना वायरस की वैक्सीन है और इसका ह्यूमन ट्रायल्स यानी जो इंसानों पर परीक्षण है इसकी अनुमति उसको मिल गई है। अगले महीने से इसका परीक्षण शुरू हो जाएगा। तो ये एक बहुत बड़ी सफलता है जो हम कह सकते हैं कि भारतीय वैज्ञानिकों ने हासिल की है। इसी के बारे में, और इससे हालांकि इसका नाम लेकर के नहीं बताया गया, लेकिन ये ज़रूर कहा गया कि जो अब से कुछ देर पहले एक बैठक हुई है प्रधानमंत्री निवास पर, जिसमें कि उच्च स्तरीय बैठक थी, इसमें कई वरिष्ठ अधिकारी मौजूद थे। इसमें पीएम मोदी ने विस्तार से चर्चा की है कि वैक्सीन भारत में जब भी बनती है, जिस भी हालत में बनती है, तो उसको किस तरह से आपको आगे लेकर के जाना है। उन्होंने चार प्रमुख मुद्दों पर चर्चा की है अभिषेक। सबसे पहला मुद्दा तो ये है कि जब भी वैक्सीन बनेगी तो आपको प्राथमिकता तय करनी होगी कि इस वैक्सीन को आपको सबसे पहले किसे देना है देना है। तो इसमें उन्होंने नाम बताए हैं कि जो भी हमारे फ्रंटलाइन वर्कर्स हैं, जो हेल्थ सेक्टर में काम कर रहे हैं, हमारे डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं, पुलिस के लोग हैं, इनको सबसे पहले आपको प्राथमिकता देनी होगी। जब भी ये वैक्सीन बनती है तो इनको सबसे पहले आप देंगे। और दूसरी बात उन्होंने ये कही है कि एनी वन एनीवेयर, यानी इसमें कहीं भी डोमिसाइल का इशू नहीं होगा कि हम इस क्षेत्र वाले को पहले देंगे, उस क्षेत्र वाले को बाद में देंगे, ऐसी कोई भी पाबंदी या नियम नहीं होना चाहिए। सबके साथ, सबको एक साथ ये वैक्सीन मिलनी चाहिए। तीसरी बात उन्होंने ये कही है कि जब भी ये वैक्सीन बनेगी तो अफोर्डेबल होनी चाहिए, ऐसा ना हो कि इसकी कीमत जो है वो हज़ारों लाखों में हो, क्योंकि भारत में अधिकांश लोग जो हैं वो इसको फिर अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए ये कोशिश पूरी आपको करनी होगी कि जब भी ये वैक्सीन बने तो ये अफोर्डेबल हो, सस्ती हो। और साथ साथ चौथी बात जो उन्होंने कही है कि जहाँ जहाँ पर भी वैक्सीन डेवलपमेंट का काम हो रहा है, इसकी आप डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पर रियल टाइम मॉनिटरिंग कीजिए ताकि ये पता रहे कि कहाँ कहाँ पर किस तरह की प्रगति हो रही है और आपस में कोऑर्डिनेशन बना रहे।